हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे what is touchstone method. Touchstone method है क्या? touchstone method को मैथ्यू अर्नोल्ड ने, उन्होंने एक वर्क लिखा था the study of poetry, preface to the volume of 1853 poems. इसके अंदर स्टडी ऑफ पोइट्री में मैथ्यू अर्नोल्ड ने touchstone method, जो कि एक लिटरेरी क्रिटिसिज्म का एक अभिन्न अंग है, उसके अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया स्टडी ऑफ पोइट्री के अंदर। इसका मतलब क्या है? Arnold took selected passages from the modern authors and compared them with selected passages from the ancient authors and thus decided their merits. This method was called Arnold's touchstone method. मैं इसको हिंदी में बताने से पहले बताना चाहूँगा कि एक्चुअली जब कोई व्यक्ति ये जो ये जो क्वेश्चन था touchstone method का, ये आया क्यों? ये इसलिए आया था कि जब कोई रीडर कोई वर्क पढ़ता है तो उसको कैसे पता चले कि वो जो पढ़ रहा है, जिस वर्क को पढ़ता है, क्या वो अच्छा पोइट्री वर्क है या बैड पोइट्री वर्क है। तो इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट करने के लिए, समझने के लिए अर्नोल्ड ने touchstone method को दिया था। अब आते हैं इस हिंदी, इस इंग्लिश के पैसेज को हिंदी में समझने के लिए कि अर्नोल्ड ने क्या करा, कुछ सेलेक्टेड पैसेजेस लिए मॉडर्न ऑथर्स के और उनको कंपेयर किया, सेलेक्टेड पैसेजेस लिए कुछ एंशिएंट ऑथर के, उनके साथ उनको कंपेयर किया और उसकी मेरिट डिसाइड करी जो मॉडर्न ऑथर का जो वर्क है कि भाई इसमें क्या चीज़ सही है। इस, इस मेथड को, इस प्रोसेस को उसने touchstone method दिया था। अगेन इस इमेज, इस पेज से हम समझेंगे कि मॉडर्न ऑथर्स ने जो भी वर्क लिखा है, ये समझने के लिए कि वो बैड पोइट्री है या गुड पोइट्री है, तो अर्नोल्ड ने क्या करा कि एंशिएंट ऑथर्स के कुछ वर्क लिए, उसमें से उस वर्क के साथ मॉडर्न ऑथर्स के वर्क को कंपेयर किया, चाहे वो एक लाइन हो, चाहे वो एक कोटेशन हो, चाहे वो एक पूरा एक पैसेज हो, और उसके बेस पर उसने मेरिट डिसाइड करी मॉडर्न ऑथर्स के वर्क की कि हाँ भाई इसके अंदर ये क्वालिटी वाला वर्क है। तो ये जो, ये जो कंपैरेटिव स्टडी थी, इसको कहा touchstone method. और जो मॉडल्स थे एंशिएंट ऑथर्स के touchstone method के अंदर, उन्होंने शेक्सपियर, जॉन मिल्टन और एडमंड स्पेंसर जैसे और, अ, जो राइटर्स थे, इनको as a touchstone method models के रूप में लिया। अर्नोल्ड ने तीन काइंड के estimates भी दिए जो कि रिलेटेड किससे जुड़े हुए हैं, रीडिंग से। आप जब आप कोई पोइट्री पढ़ते हैं तो उससे जुड़े हुए थे ये तीनों एस्टिमेट, और इन estimates के नाम क्या थे, हिस्टोरिकल estimates, पर्सनल estimates और रियल estimates. और ये estimates दिए क्यों थे? touchstone method जब आप अप्लाई करते हैं तो दो तरह के एस्टिमेट जो हमें अवॉइड करने चाहिए जब भी हम कभी पोइट्री को पढ़ें और ये जजमेंट दें कि ये पोइट्री अच्छी है या बुरी है, तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि हिस्टोरिकल estimates हमारे को समझ में आना चाहिए और पर्सनल estimates, इन दोनों को अवॉइड करना है जब कभी भी हम पोइट्री पढ़ते हैं।
हिस्टोरिकल estimates है क्या? हिस्टोरिकल एस्टिमेट का मतलब ये है कि मैं जब कभी भी किसी भी वर्क को पढ़ता हूँ तो मैं हमेशा उसको कंपेयर करने लग जाता हूँ पुराने ऑथर से, एंशिएंट ऑथर्स से, और उन, वो उनकी बैकग्राउंड मेरे दिमाग में रहती, उनकी हर बात मेरे दिमाग में रहती, और मैं बिल्कुल भी नए राइटर्स या किसी और राइटर्स को बिल्कुल अंडर एस्टिमेट कर जाता हूँ, क्योंकि मेरे दिमाग में जो एंशिएंट ऑथर्स हैं वो कुछ ज़्यादा ही मैंने उनको ओवर रेट कर रखा है, बहुत ज़्यादा उनको इतनी तवज्जो दे रखी है कि मैं उनके वर्क के आगे किसी भी अदर वर्क को अच्छा या क्लासिकल नहीं समझता। तो इस तरह की जब थॉट्स मेरे दिमाग में आते हैं तो ये जजमेंट जब मैं करता हूँ तो ये जो फैलेसी क्रिएट होती है वो हिस्टोरिक एस्टिमेट की वजह से होती है। तो मेरा जो जजमेंट होता है वो गलत हो जाता है। हो सकता है कि जो अदर वर्क हैं, जो जैसे मॉडर्न ऑथर को एंशिएंट ऑथर से कंपेयर कर रहे हैं, तो हो सकता है कि मॉडर्न ऑथर्स ने जो वर्क लिखा है वो अच्छा हो, मगर क्योंकि आपके दिमाग के अंदर एंशिएंट ऑथर्स के वर्क को आपने बहुत ज़्यादा ओवर रेटेड कर रखा है, तो इस वजह से आप ये जजमेंट करने में आप गलती कर जाते हैं हिस्टोरिकल estimates की वजह से। पर्सनल estimates में क्या होता है कि मैं किसी राइटर को पसंद करता हूँ किसी वजह से, तो अब वो जो भी वर्क लिखेगा, चाहे वो अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, मुझे उस मेरा जजमेंट जो है हमेशा कहेगा कि हाँ भाई इसने अच्छा वर्क लिखा है। मगर इस मगर इसका मतलब ये नहीं कि हर बार आपका जो पसंदीदा पसंदीदा राइटर है वो ज़रूरी नहीं है कि वो हर बार एक अच्छी पोइट्री लिखे, हो सकता है वो कभी गलत भी लिख सकता है। मगर इस पर्सनल जो हमारी एफिनिटीज़ होती हैं, हमारी पर्सनल लाइकिंग्स जो होती हैं, ये जो हैं हमें सही एस्टिमेट लगाने नहीं देती, और इस वजह से हमारा जो जजमेंट है वो हमेशा जिसके अंदर एरर आती है, और उसकी वजह से हम लोग क्या करते हैं, इस पर्सनल estimates की वजह से हम लोग सही जजमेंट नहीं कर पाते हैं। तो हमें ये दो हिस्टोरिकल estimates और पर्सनल estimates को जब कभी हम पोइट्री पढ़ते हैं तो इन दोनों को अवॉइड करना है। लगाना कौन सा है? रियल एस्टिमेट। इसमें क्या होता है कि रियल एस्टिमेट के, के माध्यम से जो व्यक्ति पोएम को पढ़ता है तो वो इन दो एस्टिमेट से अफेक्टेड नहीं होता। कौन कौन से? हिस्टोरिकल और पर्सनल से, उन दोनों को एक साइड कर देता है। हालांकि ये चीज़ें आती हैं, मगर वो जब वो जब किसी वर्क को पढ़ेगा तो वो उसमें क्या फाइंड आउट करेगा? Sense of the best, excellence और स्ट्रेंथ जो कि उस वर्क से हमें ली जा सकती है। तो वो एक्चुअली में वो अपने आप में अपने आप में एक क्लासिकल वर्क होता है। तो रियल एस्टिमेट के माध्यम से जब आप कोई वर्क पढ़ते हैं तो आप जो हैं उसको अच्छी तरह समझ पाते हैं, उसको एंजॉय कर पाते हैं डीपली, और उससे आप बेनिफिट्स ले पाते हैं। कंपेयरिंग पैसेजेस, मैथ्यू अर्नोल्ड कहता है कि ज़रूरी नहीं है कि जब हम एंशिएंट ऑथर के साथ मॉडर्न ऑथर्स के वर्क को जब हम कंपेयर करते हैं या किसी पैसेज को, तो सिर्फ कंपेयरिंग पैसेजेस से आप पूरी तरीके से उस वर्क की वैल्यू नहीं निकाल सकते। हो सकता है, कहने का मतलब उनका ये है कि जज a work by its total impression not by its impression fragments.
मैथ्यू अर्नोल्ड कह रहा है कि ज़रूरी नहीं है कि touchstone method completely full proof सही है। वो कह रहे हैं कि आप किसी भी वर्क को उसके फ्रेगमेंट्स मतलब पीसेस या पैसेजेस के माध्यम से पूरी तरीके से उसको वैल्यूएट नहीं कर सकते। आपको पूरा वर्क, टोटल इंप्रेशन, पूरे वर्क को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, तब आप ये कह सकते हैं कि हाँ वाकई में ये वर्क अच्छा है। तो ये था आपका touchstone method और इसमें मैंने थ्री estimates की भी बात करी है। Thank you.